पूरी दुनिया में। और हमें लग रहा है कि ये बहुत विचित्र समय चल रहा है क्रांति का, कोई बहुत बड़ी क्रांति होने वाली हनुमान जी की कृपा से। बस उस क्रांति के तुम भी सिपाही बन जाओ, जहां हो वहीं से सपोर्ट। जरूरी नहीं आप हमारे साथ रहो, आप जहां हो वहीं से सपोर्ट। हमारा निजी स्वार्थ नहीं, हम तुम्हारे लिए हैं। हमें तुमसे, आप हमें गाली दो, हमें गाली स्वीकार है, पर सनातन को बचा लो। हम तुम्हारे सनातन के लिए माई बाप आए। तो एक बार एक अंधा आदमी बागेश्वर धाम आया, नाम सुरेश था। मालिक ने कहा कि भीड़ बहुत है धाम पर, तो भीड़ बहुत होती है, हर मंगलवार को चार लाख लोग होते हैं कम से कम, दो लाख से चार, और सैटरडे को एक से डेढ़ लाख, और एवरी डे में बीस तीस हजार, दस बीस हजार लोग दर्शन करने बालाजी के आते ही हैं, तो भीड़ बहुत होती है। तो इस बार जब हम आ रहे थे लास्ट टाइम, छः किलोमीटर का जाम था। छः किलोमीटर पहले से गाड़ियां रोक दी गई थी और लोग पैदल जाम कर रहे थे। इतने दर्शन भारत में बागेश्वर हनुमान जी। आप भी कभी जाइएगा, हाँ करिएगा, मौका मत गवा दीजिएगा, चूक जाओ, बाद में पछताने को हो जाए कि जा नहीं पाए। कौन कौन गया बागेश्वर? हाँ कुछ तो बैठे हैं, एक आदमी, बाकी सब विदेशी हैं प्यारे। तो वो अंधा आदमी बागेश्वर धाम आता है, वो दर्शन करने के लिए जाता है, तो मालिक कहता है कि तुम अंधे आदमी हो, क्या करोगे, तुम्हें दिखाई नहीं देता, भीड़ बहुत होती है, एक काम करो तुम यहीं रुको, और तुम्हें दिखाई तो पड़ता नहीं, तुम दर्शन क्या करोगे। अंधा आदमी जिसका नाम सुरेश था वो कहता है नहीं हम तो जाएंगे। तो मालिक कहता है पागल हो क्या, मूर्ख हो क्या, तुम्हें एक आदमी लगेगा हाथ पकड़ने वाला, समय बर्बाद होगा, कहीं भीड़ में छूट जाओ, परेशानी होगी, कौन ढूंढेगा, कौन खोजेगा। वो बोला नहीं हम तो जाएंगे। मालिक ने कहा कि तुम अंधे हो, बार बार उसको ऐसा बोल रहे थे ताकि उसे बुरा लगे, तुम्हें दिखाई तो देता नहीं, गुरुजी कैसे हैं, बालाजी कैसे हैं, मंदिर कैसा है, पट कैसा है, दर्शन कैसा है, कपड़े कैसे हैं। उसने एक बहुत ऊंची बात की, दार्शनिक बात। अंधा आदमी बोला कि यस मैं मानता हूं, मैं अंधा हूं, मुझे दिखाई नहीं देता, भगवान दिखाई नहीं देंगे, कपड़े दिखाई नहीं देंगे, मंदिर दिखाई नहीं देगा, गुरुजी दिखाई नहीं देंगे, पर क्या हुआ, मुझे जरूर नहीं दिखाई देगा, पर बालाजी को तो हम दिखाई देंगे।